हेलो दोस्तों, नमस्कार। Ashtam GS Points में आप लोगों का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। तो करेंट अफेयर्स की जो तीसरी सीरीज़ है उसको मैं लेके आपके बीच में हाजिर हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि लोअर सबऑर्डिनेट का एग्ज़ाम सर पे है, तो सारे क्वेश्चन को देखते हैं कि करके। तो पहला क्वेश्चन है कि चुनाव आयोग ने इनमें से किस फिल्म के रिलीज़ पर अभी हाल ही में रोक लगा दी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूछे जाने की संभावनाएं भी हैं। तो चुनाव आयोग ने किस फिल्म पर रोक लगा दी है, आपको याद रखना है। फिल्म का नाम है पीएम नरेंद्र मोदी। और एक इसको लगे हाथ एक चीज़ और बता दूं कि इसमें जो अभिनेता है मुख्य, यानी कि नरेंद्र मोदी का जो रोल किया है उन्होंने विवेक ओबेराय हैं। फिल्म में अभिनेता विवेक ओबेराय ने इसमें अभिनय किया है नरेंद्र मोदी के रूप में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा देश टेस्ट ट्यूब सॉरी देश यूट्यूब यूट्यूब का सबसे तेज और बड़ा बाजार बन गया है। अभी एक सर्वे हुआ है कि यूट्यूब में सबसे अधिक यूट्यूब कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है और किस किस सेक्टर में इस्तेमाल किया जाता है। तो हर सेक्टर में, चाहे स्वास्थ्य का सेक्टर हो या एजुकेशन का सेक्टर हो या फिर जुडिशरी का सेक्टर, मतलब किसी सेक्टर में, सोशल सेक्टर हो, सारे सेक्टर में जो यूट्यूब है वो सबसे आगे निकल चुका है। किस देश में? तो वो है भारत। भारत में यूट्यूब सबसे बड़ा बाजार बन चुका है। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किस रेलवे स्टेशन का को देश का पहला आईएसओ प्रमाणीकरण प्राप्त हुआ है? पहला आईएसओ प्रमाणीकरण, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला आईएसओ प्रमाणीकरण किसको प्राप्त हुआ है? तो आपका सही जवाब होगा गुवाहाटी रेलवे स्टेशन को। चौथा नंबर क्वेश्चन है, किसे विश्व बैंक का तेरहवां अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसे अभी हाल ही में विश्व बैंक का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो आपका सही जवाब होगा डेविड माल्पस। डेविड माल्पस को विश्व बैंक का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। पांचवा क्वेश्चन है, इनमें से किस देश ने हायाबुसा टू के माध्यम से एस्टेरॉयड पर सफलतापूर्वक विस्फोट किया है? अभी मैं इसका जिक्र करूंगा कि ये बेसिकली है क्या। तो देश है जापान। जापान ने क्या किया है, रुयुगु, रुयुगु करके एक क्षुद्रग्रह है रुयुगु, जिस पे हायाबुसा जापान ने भेजा है। और ये बेसिकली क्या करेगा कि रुयुगु, सपोज कि ये रुयुगु क्षुद्रग्रह है, इस पे जाके ये आ, क्रेटर बनाएगा, छेद करेगा। हायाबुसा जाके इस पे छेद करेगा, एक गड्ढा बनाएगा और गड्ढे के अंदर जाके विस्फोट करेगा। विस्फोट के दौरान जो भी चट्टानें निकलेंगी, विस्फोट के परिणाम स्वरूप जो चट्टानें निकलेंगी, उन चट्टानों को ये पृथ्वी पे वापस लेके आएगा और उसका परीक्षण किया जाएगा। तो वो जापान ने हायाबुसा को भेजा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखेंगे। छठा नंबर क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इनमें से किस देश द्वारा अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान जायद मेडल से सम्मानित किया जा चुका है? अभी अभी आपने देखा होगा कि रूस ने भी सम्मानित किया है अपने सर्वोच्च मेडल से, लेकिन इसके पहले जायद मेडल से सम्मानित किया था संयुक्त अरब अमीरात ने। संयुक्त अरब अमीरात बेसिकली ये जो अवार्ड है जायद मेडल, ये किसी भी देश के राष्ट्राध्यक्ष या राष्ट्र प्रमुख या जो भी जो उस देश का शासक होता है उसको ये पुरस्कार दिया जाता है जायद मेडल। तो यूएई ने दिया है। सातवां नंबर क्वेश्चन है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर प्रतिबंध हेतु यूरोपीय संसद में इसके पक्ष में कितने मत पड़े? देखिए डेटा पे क्वेश्चन बहुत पूछ रहा है। इवन अब तो ये हो रहा है कि पॉइंट वन टू ज़ीरो का भी जो भी डिफरेंस आ रहा है उस पर भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो को आपको देख लेना है कि Europe single use plastic, single use plastic का मतलब है कि जिस प्लास्टिक को एक बार इस्तेमाल करने के बाद उसको हम थ्रो कर यानी कि फेंक देते हैं, उसके बाद वो इस्तेमाल नहीं होता है और वो बायो कचरा के रूप में इकट्ठा होता जाता है, हमारे पर्यावरण के लिए नुकसान करता है, उसी को सिंगल यूज़ कहते हैं। तो यूरोपीय संसद ने इससे प्रतिबंध लगाया है और अब ऐसे प्लास्टिक के इस्तेमाल पे बात हो रही है कि जो मल्टीपर्पज़ हो, यानी कि एक बार हमने यूज़ कर लिया, सपोज की सब्जी लाए पॉलीथीन में, वो वो पॉलीथीन हम फेंकेंगे नहीं और किसी और काम में उसका इस्तेमाल किया जाएगा, यानी कि वो कई काम में इस्तेमाल होता जाएगा, मल्टीपर्पज़ यूज़ हो जाएगा, सिंगल यूज़ नहीं रहेगा। तो कितने मत से कितने इसके पक्ष में कितने मत पड़े, तो आपका सही जवाब होगा पाँच सौ साठ। पाँच सौ साठ मत इसके पक्ष में पड़े हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है, भारत में बाल विवाह के मामले में दूसरे स्थान पर कौन सा राज्य है? क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बच्चों से संबंधित है, तो बाल विवाह के मामले में दूसरे स्थान पे त्रिपुरा आता है। ठीक है, नवा क्वेश्चन है, आईपीएल में सबसे तेज पाँच हज़ार रन किसने पूरा किया है? तो मैंने अभी बताया है पहले वीडियो में कि अगर क्रिकेट से संबंधित कोई क्वेश्चन पूछ रहा है और आपको अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो सीधे सीधे विराट कोहली का नाम मार दीजिए। तो आईपीएल में भी सबसे तेज किसने रन बनाया है? विराट कोहली ने बनाया है। दस नंबर क्वेश्चन है, इनमें से किस प्रकार की हल्दी को जीआई टैग प्रदान किया गया? देखिए ये उड़ीसा की हल्दी है जिसको जीआई टैग प्रदान किया गया है। अच्छा, जीआई टैग क्या होता है मैं बता दे रहा हूँ कि कोई भी प्रोडक्ट जिस एरिया में उत्पादित होता है और उसमें उस एरिया की मौसम का खासा असर होता है और उस एरिया में उत्पादन के परिणाम स्वरूप उसमें क्वालिटी और जितने भी और कंटेंट होते हैं वो हंड्रेड परसेंट होते हैं और क्वालिटी उसकी होती है, इम्प्रूव होती है, उसी को हम जीआई टैग प्रदान करते हैं, यानी कि भौगोलिक संकेतक इसको कहते हैं। तो ये कंधमाल हल्दी है, कंधमाल हल्दी, कंधमाल हल्दी के पहले ये उड़ीसा में है जिसको जीआई टैग प्रदान किया। इसके पहले देखिए दार्जिलिंग चाय को भी दिया जा चुका है, मसूरी चावल को भी दिया गया है। तो ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जिनको जीआई टैग दिया गया है। और तमिलनाडु में जो बालाजी मंदिर का लड्डू है उसको भी जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो ऐसे सारी चीज़ें हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किस देश ने मार्च 2019 में अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन के फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर किया है? आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिसका मुख्यालय भारत के हरियाणा में गुड़गांव में स्थित है और इसके चीफ हैं उपेंद्र त्रिपाठी। उपेंद्र त्रिपाठी इसके चीफ हैं, याद रखेंगे आप आईएसए के। और आईएसए का एक चीज़ बता दूं, आईएसए का गठन हुआ है जो नरेंद्र मोदी और तत्कालीन फ्रांस के जो राष्ट्रपति थे फ्रैंकोस होलांदे, इनके नेतृत्व में आईएसए का गठन हुआ था। तो इसमें अभी हाल फिलहाल में बोलीविया ने हस्ताक्षर किया है। क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है। बारह नंबर क्वेश्चन है, इनमें इनमें से किसे मार्था फैरेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? मार्था फैरेल किसे प्रदान किया गया है? क्वेश्चन आप देख लीजिए, इनमें से किसे मार्था फैरेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये अवार्ड जो दिया गया है मनु गुलाटी को दिया गया है। मनु गुलाटी के साथ साथ महिला जन अधिकार समिति, महिला जन अधिकार समिति को भी ये पुरस्कार दिया गया। महिला जन अधिकार समिति और मनु गुलाटी को मार्था फैरेल अवार्ड 2019 से पुरस्कृत किया गया है। तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किसे वर्ष 2019 में प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो आपका सही जवाब होगा राजेंद्र कुमार जोशी को प्रदान किया गया है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, लोकपाल में कितने सदस्य होते हैं? देखिए अभी लोकपाल की नियुक्ति हुई है, कौन हुए हैं जो पहले भारत के लोकपाल हुए हैं? तो पिनाकी चंद घोष को, पीसी घोष, पीसी घोष को पहला लोकपाल भारत का नियुक्त किया गया है और इसमें आठ मेंबर होते हैं। पिनाकी चंद घोष के अलावा आठ मेंबर है। तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट संभावना है पूछे जाने की कि भारत का पहला लोकपाल कौन बना है, तो पीसी पिनाकी चंद घोष बने हैं। उसमें कितने मेंबर होते हैं? तो आठ मेंबर होते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा दुनिया का सबसे ऊंचा पोलिंग स्टेशन बनाया गया है? तो आपका सही जवाब होगा ताशीगंग। ये जम्मू कश्मीर के लेह लद्दाख इलाके में है ताशीगंग, जो दुनिया का सबसे ऊंचा पोलिंग स्टेशन भी है। सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, वैश्विक ऊर्जा तथा कार्बन डाइऑक्साइड स्टेटस रिपोर्ट 2019 के अनुसार वर्ष 2018 में कितने फीसदी ऊर्जा का वैश्विक स्तर पर मांग, मतलब कितने फीसदी ऊर्जा की मांग बढ़ी है विश्व स्तर पे? तो आपका सही जवाब देखिए, डेटा से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है कि दो दशमलव तीन फीसदी ऊर्जा की मांग वैश्विक स्तर पर बढ़ चुकी है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, दुनिया की सबसे बड़ी श्रीमद् भागवत गीता का निर्माण इनमें से किस देश में किया गया है? आपको आश्चर्य होगा, थोड़ा सा अगर कंफ्यूजन कर देगा, अगर भारत दे दिया तो भारत आप मार देंगे, लेकिन सही जवाब होगा इटली ने। दुनिया की सबसे जो बड़ी गीता होती है, सबसे बड़ी गीता है जिसका निर्माण इटली में किया गया है। अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, संप्रति युद्धाभ्यास किन दो देशों के मध्य आयोजित किया जाता है? संप्रति अभ्यास हर साल आयोजित होता है और किस किसके बीच में होता है? तो बांग्लादेश और इंडिया, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में होता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, फरवरी 2019 की आईसीसी की ताज़ा टेस्ट रैंकिंग में किस देश को पहली बार दूसरा स्थान प्रदान किया गया है? तो देखिए पहला स्थान तो भारत को मिला है टेस्ट रैंकिंग में और दूसरा स्थान न्यूजीलैंड को मिला है। बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा दुनिया की सबसे हल्की सैटेलाइट है? ये अभी काफ़ी चर्चा में रहा है, तमिलनाडु के कुछ बच्चों ने कुछ एक ग्रुप ने बनाया था। कलाम सैट है, दुनिया की सबसे हल्की सैटेलाइट है कलाम सैट।
इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, प्रधानमंत्री रोजगार प्रोत्साहन योजना की शुरुआत कब की गई थी? ये ट्रेडिशनल क्वेश्चन है, लेकिन पूछने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री देश से संबंधित है, योजना से संबंधित है, वेलफेयर से संबंधित है, तो इसके पूछे जाने की संभावनाएं हंड्रेड परसेंट होती हैं। तो क्या है, प्रधानमंत्री रोजगार प्रोत्साहन योजना की शुरुआत कब की गई थी? दो हज़ार सोलह में की गई थी। बाईस नंबर क्वेश्चन है, विश्व का पहला मानवाधिकार को समर्पित टीवी चैनल शुरू कहाँ शुरू किया गया? मानवाधिकार, याद रखना आपको, मानवाधिकार को समर्पित सबसे पहला टीवी चैनल है, कहाँ पे शुरू किया गया? तो ये लंदन में शुरू किया गया है। तेईस नंबर क्वेश्चन है, इनमें से किस भारतीय को सौ ग्लोबल थिंकर्स की सूची में शामिल किया गया है? ये एक लिस्ट जारी की जाती है जिसमें ग्लोबल थिंकर्स होते हैं, बड़े बड़े उद्योगपति होते हैं, विचारक होते हैं, उनको शामिल किया जाता है। तो किस भारतीय को इस, इस सूची में शामिल किया गया है? तो वो आपके हैं मुकेश अंबानी। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि लॉरियस अवार्ड हेतु नामांकित की जाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो देखिए ये है विनेश फोगाट। अगर दे देगा पीवी सिंधु या साइना नेहवाल तो आप मार देंगे, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि विनेश फोगाट को पहली बार लॉरियस अवार्ड में नामांकित किया गया है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, इनमें से किस भाषा के संरक्षण हेतु दरभंगा में पांडुलिपि केंद्र की स्थापना की गई है? सही जवाब होगा मैथिली। देखिए मैथिली बाईस भाषाओं में भी शामिल है, मैथिली, डोगरी, संथाली और मैथिली, डोगरी, संथाली और एक भाषा और है बोडो। इन चार भाषाओं को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है। तो पहले अट्ठारह भाषाएं थीं, जिन्हें चार यानी कि बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली को जोड़ के बाईस भाषाएं हुई। तो मैथिली भाषा के अनुसंधान के लिए दरभंगा में पांडुलिपि केंद्र की स्थापना की गई है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, इकसठवें ग्रैमी अवार्ड समारोह कहाँ आयोजित किए गए थे? इकसठवां ग्रैमी जो अवार्ड कहाँ आयोजित किया गया था? तो आपका सही जवाब लॉस एंजल्स में। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किस देश के न्यायिक विभाग ने हिंदी को तीसरी आधिकारिक भाषा के रूप में शामिल किया है? तो आपका सही जवाब हुआ संयुक्त अरब अमीरात। देखिए संयुक्त अरब अमीरात में इसे शामिल किया गया क्योंकि यहाँ पे भारतीयों की संख्या बहुत ज़्यादा है और उनके लिए कभी कभार होता था कि न्यायिक काम होता था तो वहाँ पे अरबी भाषा इस्तेमाल किया जाता है और जो यहाँ के इंडिया के भारतीय लोग हैं उनको दिक्कत होती थी, इसलिए हिंदी को तीसरी आधिकारिक भाषा के रूप में शामिल कर लिया गया है। याद रखना आपको संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, दो सौ अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय मैच खेलने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? तो आपका सही जवाब होगा मिताली राज। उनतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बजट 2019 के अनुसार देश का बाईसवां एम्स किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो आपका सही जवाब होगा हरियाणा। हरियाणा में बाईसवां एम्स स्थापित किया जाएगा।
वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसे सर्वाधिक बार बजट पेश किया था? किसने सर्वाधिक बार बजट पेश किया था? ये ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल क्वेश्चन है, लेकिन मैंने जानबूझ के डाला हुआ है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये आपके हैं मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई ने सर्वाधिक बार, मेरे ख्याल से दस बार, दस बार बजट इन्होंने प्रस्तुत किया था और आठ बार दूसरा जो रिकॉर्ड है वो पी चिदम्बरम के नाम है। पी चिदम्बरम के नाम इन्होंने आठ बार प्रस्तुत किया था और दस बार मोरारजी देसाई ने प्रस्तुत किया था। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, जनवरी 2019 में रणनीति मॉडल के तहत रक्षा मंत्रालय ने कितनी पनडुब्बियों के स्वदेश के निर्माण को मंजूरी दी, यानी कि कितनी पनडुब्बियों का भारत में निर्माण किया जाएगा स्वदेशी स्तर पर मेक इन इंडिया प्लान के तहत, तो वो है छः पनडुब्बियों को। तो एक ये इकतीस क्वेश्चन हो गए। होप की वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आप हमारे चैनल पे अगर हैं नए तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अच्छा लगेगा, और लाइक कर दीजिए, अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो डिसलाइक भी कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।